Hello everyone, welcome to UPSC IQTab. Now आज के इस वीडियो में हम एक पोटेंशियल टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जो कि UPSC 2024 prelims के अंदर डेफिनेटली आ सकता है। This is a very very important topic और इसको हम हाई यील्डिंग टॉपिक के कैटेगरी के अंदर डेफिनेटली डाल सकते हैं। जो आज का हमारा टॉपिक है that is virovore. Virovore क्या होता है? तो पहला क्वेश्चन तो डायरेक्टली ये बन सकता है कि virovore है क्या। सेकेंड क्वेश्चन, virovore के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में upsc यहाँ पर पूछ सकता है। तो इस वीडियो के अंदर हम शॉर्ट में इन चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। सर, सबसे पहले चीज़ तो आप ये समझिए, अभी तक ये माना जाता था कि जो वायरस होते हैं, वायरस किसी भी फूड चेन के टॉप प्रेडेटर होते हैं। मतलब वायरस सबको खा सकते हैं, वायरस सबको इन्फेक्ट कर सकते हैं, लेकिन कभी भी कोई वायरस को इन्फेक्ट नहीं कर सकता है, या फिर कोई ऐसा ऑर्गेनिज्म नहीं है जो कि वायरस को खा सकता है। लेकिन एक रिसेंट रिसर्च हुआ है कोलंबिया के अंदर, ठीक है, यूके के अंदर, जहां पर यह पाया गया है कि वायरसेस को खाने वाला भी एक ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है, ठीक है। बिकॉज वायरस के अंदर भी तो end of the day DNA और आरएनए ही प्रेजेंट होते हैं, और डीएनए आरएनए भी तो कार्बन के ही बने होते हैं, और अगर वो खुद कार्बन के बने हुए हैं तो ऑब्वियसली कोई ना कोई इसका प्रेडेटर तो डेफिनेटली होगा जो कि वायरस के ऊपर भी फीड कर सकता है, मतलब वायरस को भी खा सकता है। तो इसी चीज़ के ऊपर रिसर्च चल रही थी एंड देन एक ऐसा ऑर्गेनिज्म मिल गया है जो कि एक्चुअली वायरसेस को भी खा सकता है। That means viruses are no more a top predator. वो किसी भी फूड चेन का टॉप प्रेडेटर नहीं है, उनको खाने वाला भी आ गया है। और ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो वायरसेस को खा सकते हैं उन्हें कहते हैं virovore. उम्मीद करता हूं आपको ये चीज़ समझ आ रही है। Virovore का मतलब क्या है, फिर से एक बार समझिए। Virovore ऐसे ऑर्गेनिजम्स को बोलते हैं जो कि वायरसेस को खा सकते हैं, और ये एक रिसेंटली कॉइन टर्म है बिकॉज रिसेंटली ये पता चला है कि एक ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म ऐसा भी प्रेजेंट है जो कि वायरसेस को खा सकता है। नाउ समझते हैं कि ये ऐसा कौन सा ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म आ गया है जो कि वायरसेस को खा पा रहा है। The answer is Halteria species. Halteria क्या है? हेल्टेरिया बहुत ही छोटे-छोटे यानी कि माइक्रोस्कोपिक सिलिएट्स होते हैं, मतलब एक सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म है जिसके बॉडी के आसपास में सीलिया नाम के और एक, अ, यू नो मूव, मूव करने के लिए एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। सो एक माइक्रोस्कोपिक यानी कि बहुत छोटे-छोटे सीलिएट्स हैं, मतलब सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म जिनके बॉडी के आसपास में सीलिया प्रेजेंट है, और ये जो है नॉर्मली फ्रेश वाटर्स में रहते हैं। आपको यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ध्यान रखना है हेल्टेरिया। हेल्टेरिया एक विवोपोर है, सॉरी, एक हेल्टेरिया जो है वो virovore है, यानी कि वो वायरसेस को खा सकता है, ठीक है। आई होप आप ये समझ गए। नाउ इसके बाद ये डिवाइस कीजिए कि वायरस क्या होते हैं। वायरस क्या है? वायरस बेसिकली एक ऐसा माइक्रोब है जो कि किसी भी चीज़ को इन्फेक्ट कर सकता है, पहली चीज़ तो, यानी कि वो एक इन्फेक्शियस माइक्रोब है जो कि किस चीज़ से बना हुआ है? वो एक न्यूक्लिक एसिड से बना हुआ है। न्यूक्लिक एसिड क्या होता है? डीएनए या फिर आरएनए से बनी हुई कोई भी चीज़ को न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। नाउ वायरस जो एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर डीएनए या फिर आरएनए में से कोई एक चीज़ होती है और ये किसी भी लिविंग सेल या फिर लिविंग होस्ट के अंदर जाकर खुद को रेप्लिकेट कर सकता है। ध्यान रखिएगा, वायरसेस ना ही डेड होते हैं और ना ही लिविंग होते हैं, मतलब they are considered to be a chain between the living and the dead. So viruses ध्यान रखिएगा ना ही जिंदा है ना ही मरे हुए हैं, रादर वो एक चेन है लिविंग और डेड के बीच में। वायरसेस सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ तभी जिंदा हो सकते हैं जब उसको एक लिविंग होस्ट मिले, मतलब जब तक वो होस्ट के अंदर नहीं जाएगा तब तक वायरसेस जिंदा नहीं हो सकते हैं। तो जो वीवोवोर्स के बारे में हम बात कर रहे थे, वो virovores जो हैं वो खुद न्यूक्लिक एसिड्स के, नाइट्रोजन्स के और फॉस्फोरस के बने हुए हैं एंड बिकॉज ऑफ दैट वो किसी भी ऐसे ऑर्गेनिज्म को खा सकते हैं जो कि खुद कार्बन का बना हुआ है। ठीक है, दैट्स वाई वो वायरसेस को खा पा रहे हैं यहाँ पर। नाउ वीवो, जो virovores है वो बेसिकली क्लोरोवायरस को भी खा सकते हैं। क्लोरोवायरस क्या होते हैं? क्लोरोवायरस एक ऐसे वायरस है जो कि बेसिकली ग्रीन एल्गीज, जो मतलब एक्वेटिक प्लांट्स वगैरह होते हैं, उन एक्वेटिक प्लांट्स में जो ग्रीन एल्गीज हैं, ब्लू ग्रीन एल्गीज आपने सुना होगा, उन ब्लू ग्रीन एल्गीज को इन्फेक्ट करने के लिए जाते हैं ये क्लोरोवायरसेस। लेकिन इन क्लोरोवायरसेस को खाने वाले मिल गए हैं जिनका नाम है हेल्टेरियाज। ठीक है, आपको याद होगा हमने कुछ दिन पहले ऑलरेडी हेल्टेरिया प्लैंकटॉन के ऊपर डिस्कस कर लिया था। ठीक है, this is the same Halteria. ठीक है, ये वही हेल्टेरिया प्लैंकटॉन्स है जिसको हमने कुछ दिन पहले डिस्कस किया था। अभी ये रिसेंट न्यूज आई है कि हेल्टेरिया प्लैंकटॉन्स जो है वो वायरस को खाने वाले वीवो, वीरोवोर्स भी हैं। That is why this becomes very very important and you can actually expect a question either from virovores या फिर हेल्टेरिया प्लैंकटॉन्स, दोनों में से एक क्वेश्चन तो 110% इस बार UPSC Prelims के अंदर पूछेगा, because this is a very very big scientific development. Science and tech के अंदर एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट हुआ है। उम्मीद करता हूं आपको ये पर्टिकुलर टॉपिक समझ आ गया। नाउ शॉर्ट में देखते हैं कि upsc यहाँ पर क्वेश्चन किससे पूछ सकता है। पहली चीज़ तो डायरेक्टली पूछ सकता है कि virovores होते क्या हैं, तो आपको ध्यान रखना है एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जो कि वायरस को खा सकता है। सेकेंड चीज़ पूछेगा virovore कौन सा मिला है, the answer is Halteria planktons. Third चीज़, वायरसेस किस चीज़ के बने होते हैं, तो ये डीएनए, आरएनए यानी कि एक न्यूक्लिक एसिड के बेसिकली बने होते हैं, और वायरसेस तब तक जिंदा नहीं होते हैं जब तक वो किसी लिविंग सेल या फिर लिविंग होस्ट के अंदर ना जाए। फोर्थ चीज़, अभी जो virovores में जो हेल्टीरियाज मिले हैं वो कौन से वायरस को खा रहे हैं, द आंसर इज क्लोरोवायरस को खा रहे हैं। क्लोरोवायरस क्या होता है, जो कि ब्लू ग्रीन एल्गीज को इन्फेक्ट कर सकता है। तो ये पांच क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि अगर इस पर कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप डेफिनेटली उसको सही करेंगे और प्लस टू मार्क्स यहाँ पर prelims के अंदर गेन करेंगे। I hope you liked this particular video. If you did, please do like, share and subscribe, and thank you so much for listening.